अवे चिद्रान, आज हम लायन की स्टोरी सुनने वाले हैं, देखो, लायन, लालची शेर, जंगल का राजा शेर, देखो, जंगल का राजा, बहुत भुखा था, उसको क्या लगी थी, बहुत भुख लगी थी, शेर शिकार की खोज में, जंगल में पटक रहा था, क्या कर र गुम रहा था, तभी उसकी नजर, पेड के नीचे, सोये, खरगोश पर पड़ी, देखो, कौन है यह, रैबिट, यहां पर रैबिट सोया हुआ है, तो यह लायन को, क्या दिखाई दिया, रैबिट दिखाई दिया, शेर, खरगोश को दबोच ने ही वाला था, कि तभी उस इसने एक हीरन को देखा, क्या हुआ, यह रैबिट यहां बे बैठा था ना, तो लायन इसको पकड़ने ही वाला था, तो उसको क्या हुआ, एकदम से यह, देखो, डियर दिखाई दिया, बड़े शिकार की लालच में, हीरन को पकड़ने दोड़ पड़ा, फिर क्या हो पता है, यह, लायन ने क्या किया, रैबिट को नहीं पकड़ा, और डियर के पीछे भागने लगा, हीरन के तेज दोड़ने की वजह से, शेर उसे पकड़ नहीं पाया, क्या हुआ, डियर तो बहुत फास दोड़ता है न, तो फास दोड़ने लगा, तो शेर यह, लायन उसको पकड़ नहीं पाया, फिर शेर की नजर गिलहर इपर गए, देखो, स्क्विरल, शेर गिलहरी को जपटने के लिए दोड़ा, क्या हुआ, लायन ये स्क्विरल को पकड़ने के लिए दोड़ा, तो गिलहरी उचे पेड़ पर चड़ गई तो ये जो स्क्वीरल थी ना जली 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 पेड़ के उपर चड़ गई ठके हुए शेर को सोहे हुए खरगोश की याद आई फिर इन सब के पीछे दोड़ा तो उसके हाथ तो कुछ नहीं लगा तो उसने ये रैबिट को देखा था ट्री के नीचे सोया हुआ तो वापिस लायन कहां आया या रैबिट को पकड़ने के लिए आया पर लोटकर कोई फाइदा नहुआ खरगोश वहाँ से भाग चुका था क्या हुआ जब लायन वापिस आया रैबिट की पकड़ने के लिए तब रैबिट तो वहाँ से भाग चुका था यानि क्या हुआ ज़्यादा उसने लालच की तो उसके हाथ में कुछ भी नहीं आया इस पे हमको क्या सिख मिलती है जितना मिले उसमें खुश रहना चाहिए और चाहिए और चाहिए लालच नहीं करनी चाहिए आपको स्टोरी अच्छी लगी बाई